नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज का जो हमारा लेसन है वो ये है कि वृषभ लगन में क्या क्या एक्सेप्शंस होते हैं। जैसे पिछले वाले दो वीडियो में मैंने आपको बताया कि जब भी आपके पास मेष लगन की कुंडली आती है तो उसमें क्या क्या चीजें आपको देखनी जरूरी होती हैं। करीब अराउंड 14 या 15 श्लोक मैंने आपको बताए थे जो देखने बहुत जरूरी हैं और जो कि सिर्फ मेष लगन की कुंडली में ही एप्लीकेबल हैं और कहीं एप्लीकेबल नहीं है। इसी प्रकार वृष लगन की कुंडली में भी कुछ इंपॉर्टेंट श्लोक हैं जो सिर्फ वृषभ लगन की कुंडली में ही एप्लीकेबल हैं, किसी और में नहीं। तो जो मैं ये श्लोकों की बात कर रहा हूँ या जो मैं ये एक्सेप्शंस की बात कर रहा हूँ, ये आप जब भी देखें जब आपके पास वृषभ लगन की कुंडली हो, इसको जनरलाइज ना करें। जनरलाइज करेंगे तो इससे प्रॉब्लम हो जाएगी। और अब आगे मैं आपको ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए बताना चाहता हूँ। इसमें मैं आपके सामने स्क्रीन ही शेयर कर देता हूँ ताकि पता रहे आपको ठीक से, आप देखते रहें उसे। ये शेयर स्क्रीन करता हूँ मैं। यहाँ पर ये कहता है वृषभ लग्ने तू जातस्य गुरु सोम सुतस्य च, गुरु सोम सुतस्य च संबंधो वीक्षणम वापि विद्यते धन योगद। वृषभ लग्ने तू जातस्य, यानी वृष लग्ने कुंडली में अगर गुरु और सोम सुतस्य मतलब सौम्य ग्रह बुध, बुध सौम्य ग्रह कहलाता है, गुरु और बुध में संबंध हो या वीक्षणम या एक दूसरे को देखते हो तो धनदायक योग कहलाता है। अब ये कैसे धनदायक योग कहलाता है? देखिए गुरु और बुध यहाँ एक दूसरे को देख रहे हैं, यहाँ गुरु बुध एक साथ बैठे हुए हैं, तो ये धनदायक योग कैसे कहलाता है? ये आप सोचिए कि धन क्यों देगा। अब इसमें एक चीज देखिए, एक भावार्थ रत्नाकर का एक बहुत अच्छा नियम है। वो नियम ये कहता है कि यदि दो ग्रह आपस में ऐसे मिल जाएं या दो ग्रहों में ऐसा संबंध हो जाए जो एक ही चीज के कारक हों, मतलब एक चीज के इंडिकेट करते हों, तो उस चीज की वृद्धि होती है। जैसे गुरु इस कुंडली में क्या है? गुरु इस कुंडली में लाभेश है, लाभेश है, ठीक है। और गुरु कारक किस चीज का है? गुरु कारक भी धन का है, तो लाभेश भी है और धन का कारक भी है, तो मतलब ये भी धन को इंडिकेट करता है। बुध क्या है? बुध धनेश है और पंचमेश है, तो धनेश और पंचमेश भी धन को इंडिकेट करते हैं। धनेश तो धन को इंडिकेट करता ही करता है। आप ये ध्यान रखिए कि लग्न भी धन को इंडिकेट करता है, धनेश भी लग्न धन को इंडिकेट करता है, पंचम भाव भी धन को इंडिकेट करता है। तो जब गुरु भी धन को इंडिकेट कर रहा है और ये भी धन को इंडिकेट कर रहा है, तो गुरु और बुध का संबंध जो होगा वो धनदायक होगा।
और कोई चीज हो तो अलग है। अब जैसे देखिए गुरु इसके अंदर क्या है, गुरु इसमें अष्टमेश है। ये कहना कि देखिए अष्टमेश का लगन में जाना प्रॉब्लमेटिक होता है, ये तो नुकसान होने ही होने हैं, क्योंकि जहां भी 6, 8, 12 के स्वामी जाएंगे उस भाव की हानि करेंगे। तो ये तो बिल्कुल जाहिर सी बात है कि गुरु अष्टमेश होकर लगन में जाएगा तो प्रॉब्लम क्रिएट करेगा और उसके फल डिफरेंट टाइप के होंगे, कुछ नेगेटिव फल भी उसके वहां पर होंगे पॉजिटिव के साथ साथ। लेकिन धनदायक इसलिए है कि गुरु और बुध दोनों एक दूसरे को देख रहे हैं, और बुध भी धन का कारक है, बुध भी मतलब धन को इंडिकेट करता है इस कुंडली में, गुरु भी धन को इंडिकेट करता है इस कुंडली में। तो दोनों ग्रह जब धन को इंडिकेट करते हैं एक साथ मिल गए, तो इसलिए ये योग धनदायक योग बन जाता है। इसके बाद दूसरा श्लोक आता है, वृषभे जाय मानस्य गुरु सौम्य कुजा यदि, गुरु सौम्य कुजा यदि परस्पर युता सौम्यवादयस्तु ऋण योगदय। ये क्या मतलब हुआ इसका? इसका मतलब हुआ, आपको मैं थोड़ा सा समझा देता हूं। यहां ये कहना चाहता है कि वृषभ लगन में, वृष लगन में गुरु सौम्य और कुजा, गुरु सौम्य क्या, गुरु तो गुरु हो गया, सौम्य मीन्स बुध, बुध को सौम्य बोलते हैं, कुजा मीन्स मंगल। यदि तीनों परस्पर साथ हो, परस्पर तीनों साथ हो तो ऋण देने वाले होते हैं, तो उनकी दशा यानी गुरु बुध मंगल अगर एक साथ हो तो जो बुध की दशा है वो ऋण देने वाली होती है। ऐसा क्यों? तो इसमें ये देखिए कि प्रत्येक जन्म कुंडली जो होती है उसमें छठा, आठवां और 12वां भाव, हमारी किसी भी जन्म कुंडली के अंदर छठा, आठवां और 12वां भाव, उनको हम लोग अशुभ भाव मानते हैं। ये जो भाव है छठे, आठवें, 12वें, ये भाव शो करता है कमी को, संघर्ष को, निर्धनता को, इन चीजों को शो करता है ये। अब गुरु की मूल त्रिकोण राशि कहां पर है? अगर आप गुरु देखें तो गुरु की मूल त्रिकोण राशि अष्टम भाव में है। मंगल की मूल त्रिकोण राशि कहाँ है? वो द्वादश भाव में है। तो इसका मतलब दोनों ग्रह ये कमी को, अभाव को, इन चीजों को इंडिकेट कर रहे हैं। दो ग्रह ऐसे मिल गए जो कमी को, अभाव को इंडिकेट कर रहे हैं। एक ही तरह के इंडिकेशन इनके हो गए, एक आठवें को इंडिकेट कर रहा है, एक 12वें को इंडिकेट कर रहा है। और बुध का तो सिस्टम ये होता है कि जिसके साथ बैठे उसका ही फल वो ले लेता है। तो अब चूंकि ये इन्हीं को इंडिकेट कर रहा है अभाव को, तो ये अभाव को इंडिकेट करेगा तो आदमी को ऋण लेना पड़ेगा। इसलिए मंगल गुरु ऋणदायक प्रभाव को लाकर खड़े कर देंगे। मंगल और गुरु की जो संगम है यहाँ पे वो ऋण लेने वाला बन जाएगा, क्योंकि दोनों ही ग्रह अभाव को ही इंडिकेट करते हैं और बुध तो उनके साथ में जैसा होता है वैसा बन जाता है। तो जब भी बुध की दशा आएगी, अंतर्दशा आएगी, तो वो दशा आदमी को ऋण दिलवा सकती है। ये श्लोक बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है। वृषभ लगन के लिए ही ये चीज एप्लीकेबल है, किसी और लगन में ये चीज एप्लीकेबल नहीं। बाकी ये चीज आप जरूर ध्यान रखिए, ये नियम पक्का नियम है।
कि जैसे मैंने पिछली बार भी आपको बताया था कि कोई भी ग्रह अपनी दोनों राशियों से अच्छे स्थान में गया तो वो शुभ माना जाता है, और जिस भाव का स्वामी होता है और जिस भाव में गया होता है वहां के शुभ फल मिलते हैं। कोई भी ग्रह अगर अपनी दोनों राशियों से अशुभ स्थान में गया तो वह अशुभता क्रिएट करता है, जहां बैठता है वहां भी और जिन भावों का स्वामी होता है वहां भी। इसी प्रकार जब दो ग्रह, दो या दो से अधिक ग्रह जो एक ही चीज को इंडिकेट करते हो, वो अगर साथ बैठे, अगर धन को इंडिकेट करते हो या पराक्रम को इंडिकेट करते हो या अभाव को इंडिकेट करते हो, तो फिर वो उस चीज की बढ़ोतरी कर देते हैं। अगर धन को इंडिकेट करते हैं तो धन बढ़ा देते हैं, अभाव को इंडिकेट करते हैं तो अभाव की बढ़ोतरी कर देते हैं। तो ये दो नियम बहुत याद रखने की जरूरी है, जो भावार्थ रत्नाकर के नियम है, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट नियम है। इससे अगला श्लोक मैं आपको बता देता हूं। ये कहता है, लग्नस्थो बुध शुक्रो तु सप्तमस्थो गुर्यदि बुधदायस्तु प्रबल योगदो वर्ष जन्मन। यानी वृषभ लगन में बुध और शुक्र हो, बुध शुक्रो, और सप्तम दृष्टि से गुरु उसको देख रहा हो तो क्या होगा? तो वो कहता है कि गुरु की दशा या मंगल की दशा, अपनी दशा, मंगल जो है वो अपनी दशा में धन फल देगा। आप ये देखिए कि बुध और शुक्र की दशा चल रही है, श्लोक आपका है लग्नस्थो बुध शुक्रो, लग्नस्थो बुध शुक्रो, और गुरु की सप्तम दृष्टि उन पर हो, तो देखिए कैसे क्या होगा। तो बहुत उच्च कोटि का फल करता है बुध। वो कैसे उच्च कोटि का फल करता है आप ये देखिए। देखिए गुरु अपनी, अगर हम गुरु को देखें तो गुरु किस भाव का स्वामी है? अष्टम भाव का स्वामी है और लाभ भाव का स्वामी है, लाभ भाव का भी स्वामी है। और बुध जो है, बुध आपका भी लाभ भाव का, बुध आपका बनता है, धन भाव का स्वामी बनता है और पंचम भाव का स्वामी बनता है बुध आपका। तो यहां पर भी अगर आप देखें तो ये लाभेश और मतलब एक दो ग्रह जो हैं आपके, ये दोनों ग्रह एक चीज को इंडिकेट करते हैं, मतलब धन को इंडिकेट करते हैं। गुरु भी लाभेश को इंडिकेट करता है और बुध भी, पंचमेश, मैंने आपको बताया था कि पंचमेश भी और धनेश भी, ये भी धन को इंडिकेट करते हैं, तो ये भी धन को इंडिकेट करता है। तो वो अभी दोनों चीजें धन को इंडिकेट कर रही हैं, तो इसका मतलब धनदायक तो ये होंगे ही होंगे। शुक्र का रोल क्या है इसके अंदर? शुक्र केवल ये है कि आपको शुक्र की मूल त्रिकोण राशि देखिए कहां पर है, वो छठे भाव में पड़ती है, और शुक्र की मूल त्रिकोण छठे भाव में पड़ती है, और वो अपने भाव से कहां गया है? 1 2 3 4 5 6 7 8, कोई भी ग्रह अगर अपनी मूल त्रिकोण राशि से आठवें भाव में जाए तो उस भाव की हानि होती है। जिस भाव में ग्रह, जिस भाव का स्वामी होता है और जिस वहां गया वहां की हानि होती है। ये भी एक नियम है, इसको याद रखिए। कोई भी ग्रह अपनी मूल त्रिकोण राशि से अगर 6, 8, 12 चला जाता है तो वो हानि करता है। अब हानि करता है, लेकिन यहाँ पे हानि का मतलब उल्टा हो जाएगा। क्यों उल्टा हो जाएगा? क्योंकि इनकी मूल त्रिकोण राशि जो है इसकी, वो आपके छठे भाव में है। तो यहाँ छठे भाव का स्वामी, जहां किसी ग्रह की मूल त्रिकोण राशि यदि छठे भाव में हो और वो फिर अपने से आठवां जाए तो छठे भाव की हानि होगी। छठे भाव की हानि का मीन्स कि छठे भाव में जो अभाव दिया हुआ है, अभाव की हानि होगी, संघर्ष की हानि होगी, यानी आपको अच्छे रिजल्ट में। तो ये एक तरह का विपरीत राजयोग बन जाता है। इसलिए ये नियम ध्यान रखिए कि कोई भी ग्रह जिसकी मूल त्रिकोण राशि 6, 8 और 12 भाव में हो और वो अपने से छठा, आठवां और 12वां चला जाए तो वो छठे, आठवें और 12वें के फलों की हानि करता है। आप गुरु को देखिए, गुरु की मूल त्रिकोण राशि कहाँ है? आठवें भाव में है। आठवां भाव होता है कलह का भाव, पीड़ा का भाव, मृत्यु कारक कष्ट का भाव होता है आठवां भाव। अब वो आठवें भाव से अपने से 12वें में गया है। अगर आप देखें तो यहाँ से तो गुरु यहाँ गया है, यानी कि अपने से 12वें भाव में गया है। जब अपने से 12वें भाव में गया है तो एक ये विपरीत राजयोग बन गया, मतलब इस भाव की हानि करेगा, यानी कलह की हानि करेगा, पीड़ा की हानि करेगा, मृत्यु कारक कष्ट की हानि करेगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि आपको प्रॉब्लम्स कम होंगी, आपको मतलब विपरीत परिस्थितियों में लाभ मिलना शुरू हो जाएगा। तो ये एक योगफल वाली कुंडली बन जाएगी आपकी, जो जरूरी है। ठीक है, इसका आपको समझ में आ गया होगा। अब इसमें श्लोक 11 में वो क्या बोलते हैं, ये बड़ा एक इंपॉर्टेंट श्लोक है। वो कहता है, मंद सौम्य कुजा, मंद सौम्य कुजा भाग्ये राहु कुंभ गतो यदि, कुज राहु दशा गंगा स्नानदा वृष जन्मने। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब क्या है कि मंद, मंद मीन्स कौन है मंद? मंद है शनि। शनि सबसे मंद चलने वाला ग्रह है, तो मंद शनि को बोलते हैं। सौम्य, जैसे मैंने आपको बताया कि बुध, और कुजा मीन्स मंगल। तो शनि, मंगल और बुध भाग्य भाव में हो और राहु कुंभ गतो और राहु कुंभ राशि में हो। एक बात ध्यान रखिए कि ये जितने नियम मैं आपको बता रहा हूं ये सब वृषभ लगन के लिए हैं। इसके अलावा इन नियमों को कहीं भी इंटरप्रेट मत करना, अदरवाइज प्रेडिक्शंस में प्रॉब्लम हो जाएगी। तो शनि, बुध और मंगल नवम स्थान में हो और राहु कुंभ में दशम स्थान में हो तो मंगल और राहु की दशा में गंगा स्नान होगा। कैसे होगा मंगल और राहु की दशा में गंगा स्नान, ये आप सोचिए। इसके लिए देखिए कि मंगल नवे भाव में बैठा हुआ है और 10 नंबर राशि में बैठा हुआ है।
10 नंबर राशि में बैठा हुआ है, यानी कि उच्च की राशि में बैठा हुआ है मंगल, और अपनी से 10वां गया है, अपनी मूल त्रिकोण राशि से 10वां गया है, यानी अच्छा ही गया है, अपनी मूल त्रिकोण राशि से 10वां गया है, मूल वहां पर बैठा हुआ है, 10वें भाव में उच्च का होकर बैठा हुआ है। तो नवा भाव आपका धार्मिक कृत्यों का भाव होता है, तो नवा भाव धार्मिक कृत्यों का भाव होने से धार्मिक कृत्यों में, धार्मिक कामों में ये वृद्धि करेगा मंगल, इसमें तो कोई दो राय वाली बात होती नहीं, ये बात तो इसके अंदर बिल्कुल ठीक हो जाती है, धर्म का बनेगा। शनि, अब शनि का क्या रोल है? शनि देखिए क्या है, क्या शनि भी धर्म की वृद्धि करेगा? हाँ, वो क्यों करेगा? शनि काल पुरुष की कुंडली में अगर आप देखो, जो मेष लग्न की कुंडली होती है, काल पुरुष की कुंडली, उसमें 10वें और 11वें भाव का स्वामी होता है, यानी लाभ भाव का स्वामी शनि होता है काल पुरुष की कुंडली। तो जब हमें कभी भी कुंडली का एनालिसिस करते वक्त काल पुरुष की कुंडली को नहीं भूलना चाहिए, ये बात ध्यान रखें। काल पुरुष की कुंडली में ग्रह क्या होते हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट मैटर करता है, और वो अपना दशा में या अपनी किसी चीज के अंदर जब भी वो फल देते हैं तो इस बात पे भी जोर दिया जाता है कि काल पुरुष की कुंडली में किस चीज के हैं। जैसे किसी ग्रह ने कोई फल देना है, सपोज कीजिए किसी ग्रह की दशा है, बृहस्पति की दशा है, मैं थोड़ा टॉपिक से हट गया, या शुक्र की दशा है, उसके फल आपने देखने हैं, तो वो फल कौन कौन से देगा? वो फल देगा अपने कारकत्वों के, जो उनके स्वतंत्र कारकत्व हैं, शुक्र लग्जरी है, वाहन है, ये सब चीजों का कारकत्वों के फल देगा। शुक्र देगा फल कहाँ के? काल पुरुषी कुंडली में जिन भावों का स्वामी है वहां के फल भी वो इंडिकेट करेगा। काल पुरुष के स्वामी में वो दूसरे और सातवें भाव का स्वामी होता है, तो वहां के फल भी वो इंडिकेट करेगा। शुक्र जिस कुंडली में आप देख रहे हैं, जिस कुंडली में जिन भावों का मालिक है वहां के फल भी इंडिकेट करेगा। शुक्र जहां बैठा है वहां के फल भी इंडिकेट करेगा। शुक्र जहां देख रहा है वहां के फल भी इंडिकेट करेगा। तो फल ये सारे इकट्ठे होकर आपको मिलेंगे, तभी आप प्रेडिक्शन करेंगे। तो मैं वही कहना चाह रहा था आपसे कि मंगल तो यहाँ पे आके उच्च की राशि में बैठ गया भाग्य भाव में, तो वो भाग्य भाव की वृद्धि कर रहा है। और शनि जो है, शनि क्या है? शनि कालपुरुषी कुंडली में 11वें भाव का स्वामी होता है, तो शनि भी वृद्धि कारक है, शनि भी जिसके साथ बैठे वृद्धि करता है, ये ध्यान रखिए आप, हानि नहीं करता। तो वृद्धि शनि भी यहाँ वृद्धि कर रहा है। तो मंगल और शनि की दशा में नवे भाव में यानी धार्मिक कृत्य वृद्धि हो रही है। और बुध का तो आप जानती हैं कि बुध आपका माशाअल्लाह ग्रह है, जिसके साथ बैठेगा उसके तरह फल देगा। राहु का क्या रोल हो गया? देखिए, धार्मिक स्नान, धार्मिक कृत्य जो होते हैं वो 10वें भाव से भी देखे जाते हैं। अब चूंकि राहु कुंभ राशि में है, 10वें स्थान में है, तो वो 10वें भाव के फल देगा। तो यहां से भी धार्मिक कृत्य वगैरह हो गए, नीचे से 9वें भाव से भी धार्मिक कृत्य हो गए। तो इसका मतलब धार्मिक कृत्य में आदमी बढ़ेगा, यानी गंगा स्नान दिखा दिया, इसको इंडिकेटिव है ये कि गंगा स्नान करेगा, ये इंडिकेटिव एक श्लोक हो गया इसके अंदर। तो ये आपको समझ में आया होगा श्लोक अच्छे तरीके से। मैं फिर भी बता रहा हूं कि ये वृषभ लग्न की कुंडली हो जब भी ये सब चीज देखें, कहीं और ये नियम अप्लाई ना करें।
वृषभ लग्न में चंद्र विशेष फल धनदायक नहीं होता। ये एक छोटी सी बात आपको याद रखनी है कि जो वृषभ लग्न की कुंडली है उसमें चंद्र धनदायक नहीं होता। चंद्र यहाँ पर क्या है, पराक्रम का स्वामी है, पराक्रम भाव का स्वामी है। चंद्र को अगर आप देखें तो ये तीसरे भाव का स्वामी है, और तीसरे भाव का स्वामी का लगन में आना, इसका मतलब ये है कि आपका एफर्ट्स, आपके ग्रेट ज्यादा एफर्ट्स वगैरह में आ गए, मतलब जो भी धन आप कमाएंगे या कुछ करेंगे आपको बहुत सारे एफर्ट्स करने पड़ेंगे, तो विशेष धनदायक नहीं होता। लेकिन अगर यहाँ पर एक चीज मैं बताता हूँ, इसमें एक एक्सेप्शन है कि लेकिन अगर चंद्रमा बली हो तो शुभ भी होता है। लगन में बैठा हुआ चंद्रमा अगर बली हो तो बहुत अच्छा रहता है, और लगन में बैठा हुआ चंद्रमा अगर बली ना हो, पक्ष बली ना हो, और वो तीसरे भाव का स्वामी होके लगन में आके बैठ जाए तो वो विशेष धनदायक नहीं होता, क्योंकि उसमें एफर्ट्स बहुत ज्यादा लगने शुरू हो जाते हैं। तो आशा करता हूं कि ये आपको वृषभ लगन वाले जितने भी श्लोक हैं समझ आए होंगे। समझ आने में कोई परेशानी नहीं है, आए तो नहीं आए तो एक बार वीडियो को और देखिएगा, आपको समझ में आ जाएंगे सारे श्लोक। और इसके साथ ही मैं ये अनाउंस भी करना चाहता हूँ कि मैं एक basic predictive astrology class start करने जा रहा हूँ 31 जुलाई से मोस्ट प्रोबेबली। तो जो भी इंटरेस्टेड हो वो उसमें अप्लाई कर सकते हैं। अपनी डिटेल्स इस यूट्यूब में, इस वीडियो में आपको नंबर मिल जाएगा, उस नंबर पर सेंड कर सकते हैं ताकि मैं उनको एनरोल कर लूँ अपनी क्लासेस के लिए। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण। नमस्कार।